झाड़ू चुनाव चिन्ह के साथ चुनाव प्रचार कर रहे ये शख्स और कोई नहीं बल्कि चैतर वसावा हैं। चैतर वसावा जो कि आम आदमी पार्टी के गुजरात की भरूच लोकसभा सीट के घोषित उम्मीदवार हैं। भरूच की बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के गठबंधन में सबसे ज्यादा चर्चा का विषय जो सीट बनी हुई है वो गुजरात की भरूच सीट बनी हुई है, क्योंकि यहां से कांग्रेस के दिग्गज नेता रहे और सोनिया गांधी के बेहद करीबी माने जाने वाले नेता अहमद पटेल सांसद हुआ करते थे। तो अब यहां से उनकी बेटी मुमताज पटेल चुनाव लड़ना चाह रही हैं। अहमद पटेल अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनकी बेटी मुमताज पटेल यहां से चुनाव लड़ना चाहती हैं। लेकिन ये इस सीट पर आम आदमी पार्टी ने भी दावा ठोका और जो चैतर वसावा हैं जो वो देदियापाड़ा के विधायक हैं। ये भरूच लोकसभा सीट के अंदर ही आने वाली एक विधानसभा सीट है और पिछले कुछ समय में ये माना गया कि चैतर वसावा की लोकप्रियता, ये आदिवासी समाज से आते हैं, इनकी लोकप्रियता बहुत ज़्यादा बढ़ी है। वन वन विभाग से जुड़े एक मामले में इनको और इनकी पत्नी को गिरफ्तार भी कर लिया गया था। फिलहाल ये जमानत पर बाहर हैं, लेकिन ये जो है आम आदमी पार्टी की तरफ से दावा किया गया कि पिछले कुछ दिनों में इनकी पॉपुलैरिटी बहुत बढ़ी है और भरूच से इन्हीं को उम्मीदवार होना चाहिए। इसलिए जो मुमताज पटेल दावा कर रही थी उनका दावा कहीं ना कहीं कमजोर पड़ते हुए दिखाई दिया। इसलिए ये खबर आई कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस में जो है गठबंधन का समझौता हुआ है, उसमें भरूच सीट कांग्रेस आम आदमी पार्टी को देने को तैयार हो गई है। इसके बाद में जो अहमद पटेल के बेटे हैं, मुमताज पटेल के भाई हैं, उन्होंने ट्वीट कर इस पे नाराजगी जताई और ये कहा कि अगर गठबंधन में ये सीट आम आदमी पार्टी को गई तो मैं या कोई भी कांग्रेस का कार्यकर्ता कांग्रेस को चुनावों में सपोर्ट नहीं करेगा। ये 22 तारीख को जब ये खबर आई थी कि भरूच सीट आम आदमी पार्टी को जा रही है, तब उन्होंने ऐसा कहा। 23 तारीख को उन्होंने राहुल गांधी का धन्यवाद किया कि आपने हमारी बात सुनी और आ, हम आ, आपकी उम्मीदों पर पूरा खरा उतरेंगे और भरूच सीट जीत कर दिखाएंगे। अब इसका मतलब क्या निकाला जाए ये कहा नहीं जा सकता कि क्या राहुल गांधी से इनकी बात हुई है या इनको आश्वस्त कर दिया गया है कि आम आदमी पार्टी को ये सीट नहीं जा रही है, या फिर इनकी बात सुन ली है ये उसी से सेटिस्फाई हो गए हैं, ये हम नहीं कह सकते हैं। लेकिन इस पर जो है नाराजगी ज़रूर जताई थी अहमद पटेल के परिवार ने, उनकी बेटी ने, उनके बेटे ने।
जी, अभी बातचीत चल रही है, पूरा फैसला हुआ नहीं है, तो हम वेट करते हैं और इंतज़ार करते हैं। पर जब ये खबर कल आई तो नाराज़गी बहुत हुई थी हमारे पूरे काडर को। लोग कहते हैं अहमद पटेल का परिवार, तो अहमद पटेल का परिवार ना कि सिर्फ मैं और फैज़ल हैं, पर अहमद पटेल का परिवार पूरा कांग्रेस का संगठन है, खास करके भरूच में। तो कहीं ना कहीं उनको एक आशा थी कि क्योंकि हमारा परिवार इन्वॉल्व है तो ये सीट कांग्रेस के पास ही रहेगी, बट जब ये खबर सुनने में आई तो बहुत नाराज़ हुए थे लोग और बहुत ही डीमोरलाइज थे।
अब भरूच सीट पर अहमद पटेल के बेटे और बेटी दोनों दावा कर रहे हैं, तो आम आदमी पार्टी भी कैसे इस मामले में शांत रह सकती है। तो गोपाल इटालिया जो कि आम आदमी पार्टी के गुजरात यूनिट के पूर्व अध्यक्ष हैं, वो ये कह रहे हैं कि 2009 के बाद से कांग्रेस गुजरात में एक भी लोकसभा सीट नहीं जीती है और 2009 में भी भरूच सीट जब कांग्रेस नहीं जीत पाई है तो किस आधार पर दावा कर रही है। अब ये दावा तो दोनों के दावे अलग-अलग रख दें, तो अब फैक्चुअल स्थिति क्या है ये समझने की कोशिश करते हैं कि ये सीट किसकी है किसकी नहीं है। तो बात यह है कि 1977 में 1977 में पहली बार अहमद पटेल भरूच लोकसभा सीट से चुनाव जीते थे और सांसद बने थे। यहां से वो लगातार तीन चुनाव जीते, 1977, 1980 और उन्नीस सौ चौरासी। तीन चुनाव जीतने के बाद में वो यहां से उन्नीस सौ नवासी का और उन्नीस सौ इक्यानवे का चुनाव हार गए, यानी कि वो 12 साल यहां से सांसद रहे हैं, उन्नीस सौ सतहत्तर से लेकर और उन्नीस सौ नवासी तक। तो उन्नीस सौ नवासी का इलेक्शन और उन्नीस सौ इक्यानवे का इलेक्शन वो यहाँ से हार गए थे और उसके बाद उन्होंने फिर यहाँ से चुनाव नहीं लड़ा है। साल उन्नीस सौ नवासी से लेकर अभी तक यानी कि 35 सालों के दौरान यहाँ से लगातार बीजेपी ही चुनाव जीत रही है। आप जैसे मैंने बताया कि 1977 से लेकर उन्नीस सौ नवासी तक यहाँ पर अहमद पटेल जो हैं सांसद थे, लेकिन उन उनके बाद से यहाँ पे अभी तक बीजेपी ही जीतती आ रही है और अभी मनसुख भाई वसावा यहाँ से सांसद हैं। तो इसका मतलब ये स्पष्ट है कि अगर 35 साल से कोई पार्टी जीत रही है तो ये गढ़ तो उसी का कहा जाएगा। तो ये स्पष्ट रूप से, निर्विवाद रूप से गढ़ बीजेपी का है, जब 35 साल से बीजेपी ही चुनाव जीत रही है। लेकिन क्योंकि अहमद पटेल ने यहां पर कुल 5 चुनाव लड़े लोकसभा के, जिसमें से 3 वो जीते, 2 वो हारे, तो इसके आधार पर उनका जो परिवार है, उनकी बेटी यहां से चुनाव लड़ने का दावा कर रही थी। उनका कहना था कि ये उनके पिता की कर्मभूमि है, उनका परिवार है भरूच, तो इसके आधार पर उन्होंने दावा किया था। लेकिन आम आदमी पार्टी ने भी ये दावा किया कि उनका जो उम्मीदवार है, डेडियापाड़ा के जो विधायक हैं चैतर वसावा, उनकी पॉपुलैरिटी पिछले कुछ दिनों में काफ़ी बढ़ी है और बीजेपी को हराने में अगर कोई सक्षम हो सकता है तो वो यही आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार हो सकते हैं। तो इसी के आधार पर जब चर्चा चली तो ये सहमति बनी कांग्रेस और आम आदमी पार्टी में कि ये सीट, भरूच की लोकसभा सीट आम आदमी पार्टी को दे दी जाए। इस पर पहले ही उन्होंने उम्मीदवार घोषित कर दिया है और सहमति भी बनी है कि आम आदमी पार्टी ही यहां से चुनाव लड़ेगी। और दोनों साइड के जो सूत्र हैं, चाहे वो आम आदमी पार्टी के हों चाहे वो कांग्रेस के हों, दोनों ही इस इस बात को कंफर्म कर रहे हैं कि हाँ, भरूच सीट आम आदमी पार्टी को ही जा रही है, यानी कि 2024 में यहां से आम आदमी पार्टी का उम्मीदवार ही चुनाव लड़ेगा। Sharad Sharma, NDTV India.